नमस्कार स्टूडेंट्स, मैं mahendra singh, राजकीय Polytechnic महाविद्यालय Nagaur, department of Mechanical Engineering। जैसा कि अपन ने तीन पार्ट देखे हैं जिसमें अपन ने ऑब्जेक्टिव किए बियरिंग के, ये चौथा पार्ट है। देखिए इसमें पहला क्वेश्चन देखिए, the life of a ball bearing at the load ten kilo newton. तो आपका लोड कितना है, दस किलो न्यूटन, दस इंटू हज़ार न्यूटन, ठीक है, इज एट थाउजेंड आवर्स, मतलब इसकी लाइफ कितनी है, आठ हज़ार घंटे, ठीक है। इस life, life is in hours, hours के अंदर इसकी लाइफ है, ठीक है। इसके बाद में देखिए, if the load increase to बीस किलो न्यूटन, देखिए इसका लोड है, आपने क्या कर दिया डबल, तो लाइफ कितनी हो जाएगी, लाइफ कितनी हो जाएगी, ये डबल करने पे life one by two raise to power three times हो जाएगी, ठीक है। तो keeping the all under condition same, same condition, तो ये कितना आठ हज़ार से कम होगा, कितना होगा, देखिए फॉर्मूला होता है life raise to power one upon P raise, P raise to power three. तो यहाँ से आप इसको वन बाई थ्री टाइम्स कर दोगे, one by two raise to power three times of आठ हज़ार, तो इतना इसका आंसर आ जाएगा एक हज़ार। तो आपका ऑप्शन आ जाएगा सी, एकदम सही। आपको सिर्फ फॉर्मूला याद रखना है, एल बराबर C upon W raise to power three, W यहाँ पे लोड होता है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the dynamic load capacity is six three zero six, ठीक है, ये डायनेमिक लोड कैपेसिटी है, बियरिंग बाईस किलो न्यूटन, तो बाईस किलो न्यूटन आपका ये हो जाएगा, जिसको आप बाईस हज़ार बोल सकते हो, और सिक्स थ्री सिक्स जीरो आपका हो जाएगा dynamic load. The maximum radial load it can sustain to operate is छः सौ रिवोल्यूशन पर मिनट फॉर दो हज़ार आवर्स। तो आपको मैक्सिमम रेडियल लोड कैलकुलेट करना है, ठीक है। आपका डायनेमिक लोड दे रखा है, रेडियल लोड। देखिए रिवोल्यूशन यदि आप कैलकुलेट करोगे, रिवोल्यूशन पर मिनट इसको पर सेकंड में कैलकुलेट करोगे कि दो हज़ार घंटों में ये कितना रिवॉल्व कर लेगा, दो हज़ार घंटों में मिनट कितने होते हैं उसको आप छः सौ से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक है। तो ये हो जाएगा दो हज़ार घंटे, उसमें एक घंटे में साठ मिनट होते हैं तो साठ से मल्टीप्लाई कर दिया, और छः सौ यहाँ रिवोल्यूशन एक मिनट में होता है तो छः सौ से मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये हो जाएगा बहत्तर इंटू दस रेज पावर फाइव रिवोल्यूशन। तो यहाँ से लाइफ कितनी हो जाएगी सेवेंटी टू। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो एल होता है वो टेन रेज पावर सिक्स में कैलकुलेट होता है, ठीक है, मिलियन में। अब देखिए मैक्सिमम रेडियल लोड कितना हो जाएगा, यहाँ से मैक्सिमम रेडियल लोड हो जाएगा डब्लू अपॉन, देखो लाइफ बराबर एल बराबर क्या होता है, C upon W raise to power three. तो सी यहाँ पे कितना हो जाएगा, सी आपका हो जाएगा बाईस और डब्लू आपको कैलकुलेट करना है, तो डब्लू बराबर हो जाएगा बाईस बटा एल क्यूब रूट, Cube thrice root, ठीक है। तो बाईस upon seventy two raise to power one upon three, तो पाँच पॉइंट दो नौ, तो आपका ऑप्शन आ जाएगा यहाँ पे डी एकदम सही, तो डी ऑप्शन इसके अंदर सही आ जाएगा। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, basic load rating of the ball bearing. Ball bearing की बेसिक लोड रेटिंग क्या होती है वो देखो, the maximum static load, basic load rating होती है जिसमें नब्बे परसेंट आपका काम, नब्बे percent group of apparently run for the one million revolution before the, एक वीडियो से पहले नब्बे परसेंट आपकी जो बियरिंग होती है वो काम करती है, तो उस चीज़ को क्या बोलते हैं आप, रेटिंग। तो आपका ऑप्शन बी इसके अंदर एकदम सही आ जाता है। ये आपके थे बॉल बेयरिंग के क्वेश्चन। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, selection of taper roller bearing के से रिलेटेड। अब देखिए taper roller bearing, taper roller bearing are sensitive to tightening between the inner and the outer race. ये काफ़ी सेंसिटिव होती है, ये बात सही है या गलत है? ये बात सही है। सेकंड देखिए, taper roller bearing are always provided with adjusting nut for the tightening. तो एडजस्टिंग नट इसलिए दिया जाता है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है। तो ए और बी दोनों सही है और इसको एक्सप्लेन भी करता है, ठीक है। तो आपका ऑप्शन बी एकदम सही आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which bearing is preferred for oscillating condition. Oscillating condition का मतलब होता है कि जहाँ पे वाइब्रेशन बहुत ज़्यादा होता है उस कंडीशन में कौन सी बियरिंग अच्छी रहती है। डबल रो रोलर बियरिंग ये गलत है, angular contact single row baller bearing ये भी गलत है, टेपर रोलर बियरिंग ये भी गलत है। निडल जो बियरिंग होती है वो काफ़ी काम में आती है और हाई लोड भी ले सकती है ये। तो आपका ऑप्शन डी एकदम सही है जाएगा। ये I S उन्नीस सौ बानवे में आया हुआ। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जिसमें मैचिंग दे रखी है। एक सिलेंड्रिकल रोलर है, बॉल बियरिंग है, टेपर रोलर बियरिंग है, एंगुलर कॉन्टैक्ट बियरिंग है। तो सिलेंड्रिकल रोलर बियरिंग किस में काम में आती है? रेडियल लोड में, ठीक है। हाई रेडियल लोड में किसमें काम में आती है? हाई रेडियल लोड में। Machine its frequent dismantling machine, radial loads with lesser thrust, radial load with come thrust. Shock loads, देखिए शॉक लॉड्स जो होते हैं उसके अंदर क्या काम में आती है आपकी सिलेंड्रिकल। सिलेंड्रिकल रोलर किसमें आते हैं? शॉक लॉड्स में काम में आते हैं। बॉल बियरिंग किसमें आती है? बॉल बियरिंग रेडियल लोड में काम आते हैं। टेपर रोलर बियरिंग जो होती है जहाँ पे आप फ्रिक्वेंट डिसमेंटिंग मेंटिंग करते हो वहाँ पे काम में आती है, ठीक है। Angular contact hole bearing, ball bearing जो होती है, हॉल नहीं है बॉल बियरिंग है। एंगुलर कॉन्टैक्ट बॉल बियरिंग जो है वो किसमें आती है? रेडियल लोड। किसमें आती है? रेडियल लोड। ये थे अपने ऑब्जेक्टिव, बाकी अपन नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे। Thank you very much student.